हेलो एवरीवन, मैं Minakshi Bajaj एक बार फिर आप सबका वेलकम करती हूं आपके अपने ही चैनल पर। मुझे उम्मीद है कि मेरे वीडियो लेक्चर्स आपको नॉलेजेबल लगते हैं और उनको सुनने से आपकी नॉलेज लगातार बढ़ती जा रही है। आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर चुके हैं। management के कई सारे टॉपिक्स मैंने अपने चैनल पर कवर कर दिए हैं। उन सारे टॉपिक्स का प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। अब जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है controltechniques, जिसमें मैं आपको पहले समझाऊंगी TraditionalTechniques. चलिए स्टार्ट करते हैं इन TRADITIONAL TECHNIQUES को सीखना, वो भी ढेर सारी एग्जाम्पल्स और पॉजिटिव एनर्जी के साथ। माय डियर लर्नर्स, आज के टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जैसे ही मैं कोई लेक्चर डालूं आपको उसके बारे में पता लग जाए। लेक्चर को पूरा सुनिएगा, एक लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए क्योंकि नॉलेज तो बढ़ाने से बढ़ती है। अब आप स्लाइड को ध्यान से देखिए। यहाँ पर मैंने पांच TRADITIONAL TECHNIQUES का नाम लिखा है। ये सारी की सारी TraditionalTechniquesOfControl हैं। आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे budgetarycontrol. बाकी की TRADITIONAL TECHNIQUES हम आने वाले वीडियो लेक्चर्स में एक एक करके डिस्कस करेंगे। मतलब चार वीडियो लेक्चर्स में ये सारी TRADITIONAL TECHNIQUES मैं आपको सिखा दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले budgetarycontrol को डिस्कस करना। हर एक कंपनी यही चाहती है कि उसकी जो कंपनी है वो ज्यादा से ज्यादा तरक्की पाए, कंपनी में पैसे की बचत हो, रिसोर्सेज की वेस्टेज बिल्कुल भी ना हो। तो budgetarycontrol के लिए सबसे पहले कंपनी को कई सारे बजट्स बनाने पड़ते हैं, जैसे कि मैंने छह बजट्स के बारे में मेंशन किया है इस स्लाइड में। पहले हम सीखेंगे कि ये बजट्स कैसे बनते हैं, फिर उसके बाद देखेंगे कि इसका कंट्रोल कैसे किया जाता है। स्टार्ट करेंगे हम salesbudget के साथ। salesbudget बनाया जाता है ये एस्टिमेट लगाने के लिए कि आने वाले टाइम में हमारी कंपनी कितनी सेल्स कर सकती है। हर एक कंपनी अपनी सेल्स को बढ़ाना चाहती है क्योंकि अगर सेल्स बढ़ेंगी तभी तो कंपनी की तरक्की होगी। salesbudget बनाने से पहले कई सारी चीजों का ध्यान रखा जाता है। तो जो फैक्टर्स इसको डिटरमिन करेंगे वो फैक्टर्स होंगे सबसे पहले पास्ट सेल्स।
मतलब पिछली बार कितनी सेल्स हुई थी उसी का काफी इंपैक्ट पड़ेगा इस साल की सेल्स पर भी। बढ़ सकती हैं कि कम हो सकती हैं, इसी हिसाब से डिसीजन लिया जाएगा। दूसरा फैक्टर होगा सेल्समैन से बात करना। सेल्समैन ही होते हैं जो एक्चुअल कस्टमर से मिलते हैं, तो उनसे भी रिपोर्ट मांगी जा सकती है कि आने वाले टाइम में सेल्स का क्या स्टेटस लगता है। सेल्स करनी है तो माल तो बनाना ही पड़ेगा, तो कितना रॉ मटेरियल अवेलेबल हो सकता है। चौथा है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, पैसा। अगर कंपनी ने प्रोडक्शन करनी है, उसको बेचना है, तो पैसा कितना लगेगा। पांचवा है प्लांट की कैपेसिटी, फैक्ट्री कितने यूनिट्स बना सकती है। जब एक बार कंपनी अपना salesbudget बना लेती है तो बारी आती है productionbudget की। productionbudget में ये एस्टीमेट लगाया जाता है कि अगर इतनी सेल्स करनी है तो कितना माल कितने समय में तैयार करना पड़ेगा। इसके अंदर कई सारे फैक्टर्स हैं। सबसे पहला तो ये देखना कि क्या बनाना है और कब बनाना है, प्लांट की कितनी कैपेसिटी है, हमारे पास कैसी मशीनें हैं, वो इतने टाइम में कितना माल बनाकर तैयार कर सकती हैं, स्टॉक की क्या रिक्वायरमेंट है, प्रोडक्शन प्लानिंग, कौन सा काम कब किया जाएगा। productionbudget हमेशा नंबर ऑफ यूनिट्स में बनाया जाता है। प्रोडक्शन के अंदर कई तरीके की कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, जो कि मटेरियल, लेबर और फैक्ट्री में किए जाने खर्चे हैं। productionbudget के बाद MaterialBudget को तैयार किया जाता है। MaterialBudget भी क्वांटिटी में ही बनाया जाता है, नंबर ऑफ यूनिट्स या केजीज में बनाया जाता है। अगर एक कंपनी कई तरीके के प्रोडक्ट्स बनाती है तो हर एक प्रोडक्ट में किस किस तरीके का रॉ मटेरियल चाहिए उस हिसाब से इसको बनाया जा सकता है। तो नंबर ऑफ यूनिट्स देखे जाते हैं कि कितना माल कंपनी को खरीदना पड़ेगा, और अगर कंपनी के पास ऑलरेडी स्टॉक पड़ा है तो उस ओपनिंग स्टॉक को रिक्वायर्ड स्टॉक में से माइनस कर दिया जाता है और बाकी रिक्वायर्ड खरीद लिया जाता है। ज्यादातर कंपनीज में MaterialBudget को परचेज डिपार्टमेंट बनाता है और ये भी डिसाइड किया जाता है कि स्टॉक का लेवल कितना रखना है। रॉ मटेरियल इसके अंदर काफी इंपॉर्टेंस दी जाती है कि कैसा माल खरीदना है और किससे माल खरीदना है।
सारे बजट्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। एक बार जब ये क्लैरिटी हो गई कि कितना मटेरियल खरीदना है तो बारी आ जाती है कि कितने लोग लगेंगे माल को बनाने के लिए। उसके लिए बनाया जाता है DirectLabourBudget. कई तरीके की लेबर अवेलेबल होती है। स्किल्ड लेबर होती है जिन्हें काम पहले से आता है, सेमी स्किल्ड मतलब थोड़ी सी ट्रेनिंग दोगे तो काम बढ़िया कर देंगे, या अनस्किल्ड जो फ्रेशर्स हैं जिस लेबर को काम नहीं आता पूरा ही सिखाना पड़ेगा। तो कंपनी इस बजट में ये डिसाइड करती है कि किस तरीके के वर्कर्स को हम अपॉइंट करेंगे, कितना लेबर टाइम यानी वर्कर से कितना समय टाइम आपको लगवाना पड़ेगा काम को पूरा करने के लिए, कैसे तनख्वाह दी जाएगी और क्या इनको अलाउंस मतलब एक्स्ट्रा पैसा भी देना पड़ेगा अगर ओवर टाइम करवाना पड़ेगा, या कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको और क्या-क्या इंसेंटिव्स देने हैं। फिफ्थ बजट जो बनाया जाता है वो है मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड बजट। कंपनी में कई तरीके के खर्चे होते हैं, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट। तो जितने भी इनडायरेक्ट खर्चे हैं यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग के तो खर्चे हैं पर वो मटेरियल और लेबर के अलावा के खर्चे हैं, उन सबको इनडायरेक्ट ओवरहेड्स बोला जाता है। तो इसके अंदर कंपनी देखेगी कि इनडायरेक्ट खर्चे कितने तरीके के होंगे, फिक्स्ड कॉस्ट कितनी होगी, वेरिएबल कितनी होगी और सेमी वेरिएबल कितनी होगी। इन तीनों कॉस्ट को मैं आने वाले वीडियो लेक्चर्स में डिटेल में डिस्कस करूंगी, तो आप वहां से देख सकते हैं। सिक्स सबसे इंपॉर्टेंट बजट है cashbudget. हर एक कंपनी को लिक्विडिटी की जरूरत होती है, हार्ड कैश जो कि बैंक में अवेलेबल है अकाउंट में। तो इसके अंदर कंपनी ये देखती है कि किस समय पर कितनी कैश की कलेक्शन होगी, किस समय पर कंपनी को पेमेंट्स करनी पड़ेंगी, इन दोनों को मैच करना पड़ता है तभी कंपनी लिक्विडिटी अटेन करती है। तो नेट कैश पोजीशन कंपनी को निकालनी पड़ती है अपनी कैश रिसीट्स में से कैश डिसबर्समेंट। डिसबर्समेंट का मतलब होता है पेमेंट्स, उनको माइनस करके। तो इस तरीके से cashbudget में फोरकास्ट किया जाता है कि आने वाले समय में कितना पैसा कहां से आएगा और कितना पैसा खर्चा हो जाएगा। इसके साथ ही हमारे टाइप ऑफ बजट्स डिटेल में डिस्कस हो गए। और आप भूलिएगा नहीं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लेक्चर को भी पूरा सुनते हुए लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिए, नॉलेज को बांटिए।
जब कंपनी सारे बजट्स बना लेती है, बजट बनाते हुए सारे स्टैंडर्ड फिक्स कर लिए जाते हैं, तो बारी आ जाती है कंट्रोल की। यही है हमारी सबसे पहली ट्रेडिशनल controltechnique, नाम है budgetarycontrol. Budgetary control एक प्रोसेस है जिसके अंदर जो स्टैंडर्ड बनाया गया है उसको कंपेयर किया जाता है एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ, और जहां पर चूक हो रही है यानी कोई डेविएशन आ गई, वहां पर उस डेविएशन को रिमूव करने के लिए पूरे एफर्ट्स लगा दिए जाते हैं। budgetarycontrol के अंदर समय-समय पर बजट्स को अपडेट भी किया जाता है, क्योंकि जैसे-जैसे एनवायरनमेंट बदलती है एस्टीमेट भी आगे पीछे हो जाते हैं। और सबसे जरूरी बात यह है कि जहां पर कोई डेविएशन आती है उस डेविएशन को रिमूव किया जाता है जल्द से जल्द। जैसे कि मैंने आपको बताया budgetarycontrol एक प्रोसेस है। अब प्रोसेस है तो स्टेप्स होंगे। सबसे पहला स्टेप यही है कि बजट बनाए जाते हैं जिसमें परफॉर्मेंस का स्टैंडर्ड फिक्स कर दिया जाता है, और जो बजट है वो क्वांटिटेटिव टर्म्स में होते हैं, फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं, चाहे वो फिगर्स रुपीस में हो या केजीज में हो या यूनिट्स में हो। और जब एक्चुअल में काम होता है उसको कंपेयर किया जाता है स्टैंडर्ड के साथ, और अगर, अगर वो स्टैंडर्ड मैच नहीं हो रहा तो उसी समय कमी को ढूंढ के एक करेक्टिव एक्शन लिया जाता है ताकि कंपनी को किसी भी तरीके का लॉस फेस ना करना पड़े। budgetarycontrol के सात एसेंशियल पॉइंट्स हैं जिन्हें हम एक-एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है organisation for budgetary control. My dear learners, ये है वो चार्ट। चार्ट को ध्यान से देखिए, ये एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का चार्ट है। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर मैंने आपको अपने चैनल पर पहले भी समझाया है। तो पहले एक सीईओ होता है, उसके बाद बनाया जाता है एक बजट ऑफिसर, बजटिंग कमेटी होती है और उसके बाद होते हैं सारे मैनेजर्स। तो सबसे पहले budgetarycontrol करने के लिए इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया जाता है। जब इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर तैयार हो गया तो उसके बाद सेकंड स्टेप है बजट सेंटर्स। बजट सेंटर का मतलब होता है कोई भी एक डिपार्टमेंट या डिपार्टमेंट का कोई एक सेक्शन जहां पर बजट तैयार किया जाता है और कंट्रोल का सारा काम वहीं पर बनाया जाता है। तीसरा है बजट मैनुअल। बजट मैनुअल का मतलब होता है एक डॉक्यूमेंट तैयार करना। उस डॉक्यूमेंट के अंदर सबकी ड्यूटीज और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अच्छे से लिखा जाता है ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो, सबको अपने फंक्शंस पता हो।
चौथा पॉइंट है बजट ऑफिसर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में सबसे ऊपर सीईओ होते हैं, तो सीईओ एक पर्सन को बनाते हैं बजट ऑफिसर। वो बजट ऑफिसर सबसे कलेक्ट करता है बजट्स हर एक डिपार्टमेंट से, और अगर उस बजट में कुछ चेंज करना है तो उस चेंज को भी करता है। फिर एक्चुअल परफॉर्मेंस मांगता है हर एक मैनेजर से, और अगर कहीं कोई डेविएशन है तो मैनेजर को बोलता है कि करेक्टिव एक्शन लीजिए, इस डेविएशन को दूर कीजिए। पांचवा पॉइंट है बजट कमेटी बनाना। बजट ऑफिसर इस कमेटी का कन्वेनर मतलब हेड होता है। हर एक डिपार्टमेंट के मैनेजर इसके टीम मेंबर होते हैं। इसके अंदर बजट्स बनाए जाते हैं और जो भी क्रिटिकल मतलब जो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है उसको डिस्कस करके उसका हल ढूंढा जाता है। सिक्स पॉइंट है बजट पीरियड। कितने समय के लिए बजट बनाना है, एक साल, छह महीने। कभी-कभी तो ये देखा गया है कि cashbudget कंपनीज एक महीने का या एक दिन के लिए भी बना लेती हैं। सातवां पॉइंट है की फैक्टर। की फैक्टर का मतलब होता है एक ऐसा फैक्टर जो कि बहुत जरूरी है पर हमारे पास लिमिटेड सा है। फॉर एग्जाम्पल रॉ मटेरियल। अगर एक कंपनी में रॉ मटेरियल लिमिटिंग फैक्टर है या की फैक्टर है, उसका सीधा असर पड़ेगा productionbudget के ऊपर, क्योंकि अगर मटेरियल ही नहीं मिलेगा तो प्रोडक्शन कैसे होगी, प्रोडक्शन नहीं होगी तो सेल्स नहीं होगी। और cashbudget के ऊपर भी इसका इफेक्ट आएगा, क्योंकि अगर वो लिमिटिंग है तो महंगा भी होगा ही होगा। इसके साथ ही हमारे सारे एसेंशियल्स कंप्लीट हुए। आप भूलिएगा नहीं, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करने के लिए हम एक एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। एग्जाम्पल है मिस्टर सचिन के बारे में, जो कि एक प्रोडक्शन मैनेजर हैं, अपने डिपार्टमेंट का बजट बना रहे हैं। सेल्स मैनेजर को पूछते हैं, बताइए आपने क्या फोरकास्ट करा है, आने वाले टाइम में कितनी सेल्स होंगी। साथ ही साथ प्रोडक्शन मैनेजर दूसरे डिपार्टमेंट से बात करते हैं परचेज मैनेजर से, उनसे पूछते हैं कि बताइए कितना रॉ मटेरियल आप हमारे लिए अवेलेबल करवा पाएंगे। तो एग्जाम्पल से आपको ये समझ आया कि budgetarycontrol में प्रॉपर प्लानिंग होती है कि रिसोर्सेज को कैसे यूटिलाइज किया जाए। सारे डिपार्टमेंट्स एक दूसरे से कोऑपरेट करते हैं, तालमेल बिठाते हैं और इंफॉर्मेशन का फ्री फ्लो होता है, सारी बातें खुल के डिस्कस की जाती हैं। गोल्स बिल्कुल क्लियर होते हैं, स्ट्रिक्टली चेक किया जाता है और जैसे ही डेविएशन हुई उसको दूर किया जाता है। पर कुछ कमियां भी हैं। सबसे पहली, फ्यूचर के बारे में सर्टनली कुछ भी नहीं कहा जा सकता और अगर इतना स्ट्रिक्ट कंट्रोल होगा तो लोगों का मोरल डाउन हो जाएगा, लोगों में मतभेद होंगे और पैसा भी बहुत लगेगा बजटिंग में, पेपर वर्क करना पड़ेगा, फाइलें बनेंगी। इसके साथ ही हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। मिलेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो।